नमस्कार मैं हूँ दिवर विहारी नियूस में आपका स्वागत है आज है 9 जून दिन रवीबार खबरों के उबने से फैल एक नजर सुर्खियों पर इस दिन से मुख्य मंत्री उद्यमी योजना के लिए करे आवेदर नीट परिक्षापर आईये में की जूनियर डॉक्टर विंक ने उठाय सवाल विहार में 10 से 16 जून तर विमेंस का बड़ी लीग का होगायोजन आज पीम पद के लिए नैंद्र मोदी लेंगे सपत जाने समारों का कारिक्रप फास्टेक काम नहीं करने पर अब टोल टेक्स चुकाने में नहीं होगी परशानी आज भारत और पाकिस्तान के बीट T20 वर्ल्ड कप का महा मुकाबला अब चले बढ़ते हैं अब तक के 25 बरी खब्रों के और विस्तार से State Bank of India ने Trade Finance Officer के पदों पर निकाली भरती आविदन करने के अंतिन तारिक 27 जून है इच्टो को मिदवार इसके आधिकारिक वेबसेट sbi.co.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं ये भरती कुल 150 पदों पर की जाएंगी इस भरती के लिए मिदवारों की उम्र 23 से 32 साल के बीच में होनी चाहिए इन पदों पर आविदन करने के लिए आपको 750 रुपे देने होंगे आरक्सत उमिदवारों को उसमें छूट मिलेगी भर्जे से संबन्दित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसेट अधिसूजना को देख सकते हैं इस दिन से मुख्य मंत्री उद्यमी योजना के लिए करे आवेदन मुख्य मंत्री उद्यमी योजना दोजाट चौबस के बिहार सरकार के उद्योग विभाग द्वारा गोस्तना की जा चुकी है एक जुलाई से इसके लिए आवेदन शुरू होने वाले हैं आवेदन की ये प्रक्रिया 31 जुलाई तक चलेगी इसकी जानकारी आपर विभाग के मुख्य सचीव संदीप पॉंट्रिक ने दी है इस योजना का लाब उठाने के लिए इचुक लोगों का चैन अनुसूजित जादी जन जाती उद्यमी योजना अति पिच्छा वर्ग उद्यमी योजना, महिला उद्यमी योजना, युवा उद्यमी योजना और अलपिस संख्यक उद्यमी योजना के तहत होगा इस योजना के तहद आपको 10 लाक रुपे दिये जाएंगे जिसमें 50 फीज़ी अनुदान और 50 फीज़ी ब्याज रही तरिन होगा इसका लाब उठाने के लिए जरूरी है कि आपके उम्र 18-50 वर्ष के बीच में हो और आप बिहार के अस्थाई निवासी हो बिहार वासियों के लिए IRCTC लेकर आया है सिर्डी और जोतिलिंग यात्रा का टूर पैकेज IRCTC लोगों को समय समय पर टूर पैकेज देती रहती है एक बार फिर से बिहार के लोगों के लिए IRCTC टूर पैकेज लेकर आई है कि टूर पैकेज सिर्डी और जोते लिंग यात्रा के पैकेज के साथ हीले लद्दा का भी पैकेज लेकर आया है इस पैकेज के तहट लोगों को भारत ट्रेन गौरफ के जरिये उज्जैन, सुमनाथ, द्वारिका, सिर्डी और ना से घुमाया जाएगा इस पैकेज को बुक करने के लिए आपको आयार सिर्डी और जोते लिंग यात्रा करने वाले लोगों के लिए ये पैकेज 10 से 11 दिन का है तेर्थ यात्रियों को ट्रेन में सबार होने के लिए ये ट्रेन 9 जुलाई को बेटिया स्टेशन से खुलेगी जो सुगौली इस पैकेज को बुक करने के लिए आपको आयार सिर्डी सिर्डी के वेबसाइट पर जाना होगा इस पैकेज का कोड़ EZBG17 है इस टूर पैकेज चे संबंदित सठीक और अधिक जानकारी के लिए आप 8-5-9-5-9-3-7-7-3-1 पर संपर्क कर सकते हैं गया की ओफिसर्स ट्रेनिंग अकैडमी में 25 पासिंग आउट परेड का हुआ आयोजन सनिवार को गया में 25 पासिंग आउट परेड का आयोजन ओफिसर्स ट्रेनिंग अकैडमी में देखने को मिला उपसेना प्रमोकुपिंदर द्विवेदी ने पासिंग आउट परेड की सलामी ली आज से 118 जिंटलमेन कैड़ेट्स गया ओफिसर ट्विनिंग अकैडमी में करी ट्विनिंग लेने के बाद सैने ओफिसर बनने वाले हैं ये 118 जिंटलमेन कैड़ेट्स देश के सैने अफसर होंगे और देश के अलग-अलग हिस्सों में एक अधिकारी के रूप में वे अपना योगदान देंगे प्रदेश के 3297 पंचायतों के 92,924 बार्डों में सोलर लाइट लगाने की हितायारी ये सोलर लाइट लगाने के लिए कुल 3,090 करोर रुपे खर्च किये जाएंगे आपको बता दे कि अब तक 8,053 पंचायतों में से 4,126 पंचायतों के 16,397 बार्डों में स्ट्रीट लाइट लगाए जा चुके हैं इन वार्डों में अब तक कुल 1,066 लाइट लगें इस संबन में पंचायती राजमंत्री किदार प्रसाद गुपता अपरमुखे सचीव मिहिर कुमार सिंग और निदेशक हिमांसु कुमार राय ने कहा है कि सभी 8,053 पंचायतों के सभी 1,9,321 वार्डों में 10,10 सोलर लाइट लगी है हमें कॉमें लेकर जरूर बताएं बिहार में बंगाल और यूपी से आ रहा प्रदूसन बिहार में प्रदूसन की समस्य आप धीरे धीरे गहराती ही जा रही है हवा की गुनवत्ता खराब होने के कारण लोगों पर इसका बड़ा असर पर रहा है अब इसी को लेकर हीट वेव और बढ़ते प्रदूसन के बारे में कलेक्टिव फॉर्ड क्लाइमेट इन बिहार में अध्यन किया गया जहां पदा चला है कि बिहार में सबसे ज़्यादा प्रदूसन बंगार और यूपी से आ रहे है अब इस अध्यन के बाद बिहार प्रदूसन यंतरन बोट के प्रदूसन विसे सगे की प्रतिक्रिया सामने आई है उन्होंने कहा है कि बिहार में UP से उत्तरी दिसा से आने वाली हवा और पस्विम बंगाज से आने वाली पूर्वा हवा भारी मात्रा में सुक्ष्म कन साथ लेकर बिहार में आती है इन दोनों हवाओं में तकराव होता है जिसे बिहार प्रदूसन हवाओं का receiving station बन जाता है वायू प्रदूसन में इसका योगदान 22 फीज़ी है फास्टेक काम नहीं करने पर अब टोल टेक्स चुकाने में नहीं होगी परिशानी फास्टेक काम नहीं करने पर अब टोल टेक्स चुकाने में नहीं होगी परिशानी जब भी हम किसी चार पहिया वाहँ से टोल पलाजा से गुजरते हैं तो हमें इसके लिए टैक्स देना पड़ता है टोल टेक्स को सरल बनाने के लिए फास्टेक आ गगया है आईटी सिस्टम और हार्डवेर में बदलाव क्या गया है अब नैनियम के अनुसार टूल प्लाजा पर उसी कंपनी के उपकरन का इस्तेमाल किया जा सकेगा इन उपकरनों में टूल लेन कंट्रोलर, टूल प्लाजा, सर्वर, और्टोमेटिक, नमबर, प्लेट, डीडर, चमकी बुखार से बचाव के लिए IPID बिहार ने सेर की ये जानकारी, अधिक गर्मी और नमी के मौसम में एक से पंद्रव वर्स के बच्चों में, कई बार चमकी बुखार जापानी, इनसे फ्लाइटेस, मस्तिस्क जवर या दिमागी बुखार देखने को मुलता है, IPID बि भार जो 5-7 दिनों से जादा काना हो, पहचानने की समता कमजोर होना, भ्रहम के स्थिती बनना, बेहोस या हाथ पैर का कर जाना, बच्चे की सरीर का सारेरिक संतुलन बिगरना आधि लक्षन हो सकता है, इससे बचने के लिए जरूरी है कि आप अपने बच्चों को तेज ध दिकायत के लिए टॉल फ्री नंबर 1-04 पर कॉल भी कर सकते हैं, वही अमर्जेंसी में आप 1-02 पर कॉल कर एम्बुलेंस को बुला सकते हैं, बिहार के मदर्सों में भी लागू होगी, नई राश्ट्यों सक्षानीती, नई राश्ट्यों सक्षानीती को बिहार के मदर्सों में भी लागू किया जाएगा सैक्षा विभाग ने एक उच अस्तरीय कमीटी गठित की है ताकि मदर्सों की मौजूदा व्यवस्ता का अध्यन किया जा सके ये कमीटी बिहार के मदर्सों में सैक्षा की वर्धमान सरचना का अध्यन करेगी फिर इसे राष्टे सक्षा नीती के अनुरूप बनाने और विज्ञान मानविकी समेट अन्या आध्वनिक विसेओं में सक्षन पधदी को सुधरिट करेगी साथ ही अलग-अलग वेबसाइक विसेओं को उसमें सामल करने के लिए सरकार से अनुसंसा करेगी फिर नई राष्टे सक्षा नीती के अनुरूप पाठे करम जारी करने की सिफारिस कमिटी द्वारा की जाएगी नीट की परिक्षा पर आई एमे के जूनियर डॉक्टर स्विंग ने उठाय सवाल बिहार समेथ पूरे देश में नीट पेपर लीक के मामले को लिकर काफी बवाल देखने को मल रहा है अब इस मामले में इंडियन मेडिकल असूसेशन की एंट्री हो चुकी है देशल इंडियन मेडिकल असूसेशन की यूथ हिकाई जूनियर डॉक्टर्स नेट्वरक ने इस मामले में CBI जांच की मांग कर दी है CBI जांच के साथ ही दोसियों पर करी कारवाई की मांग भी की गई है और परेक्षा को रड़कर दोबारा परेक्षा आयुजद करने की मांगी गई है आपको बता दे की, नीट की परेक्षा में ग्रेस माक्स का कोई प्राबधान नहीं है बावजुद असके ग्रेस माक्स के आधार पर बच्चों को अंक मिले साथ ही यरने कई वजहों से پरेक्षा सवाल के घेरे में आ चुका है मखाना उत्पादन पर राज़िपार आलेकर ने कही बाद विहार की राज़िपार राजंदर विश्मनाथ आलेकर ने विहार क्रिसी विश्व विद्याले सब और के अंदरगत भोला पास्वान सास्तरी क्रिसी महा विद्याले पुर्णिया में तीन दिवसी ये राश्टर सम्मेलन के उतगाटन सत्र में राजभवन पटना से वीडियो कॉन्फरिंसिंग के जरिये भाग लिया इस कारिकरम में विश्व मखाना जल क्रिसी के साथ जल जमाब पारिस्थिती की तंत्र का उप्योग चुनौतिया एवं रन्लीतिया रही इस दोरान उन्होंने कहा कि मखाना उतपादन के सेत्र में किये जा रहे अनुसंधान का लाब क्रिसकों को मिलना चाहिए ताकि उतपादक्ता में विर्धी हो सके उन्होंने कहा कि विश्व में मखाना का 90 प्रतीसत उतपादन बिहार में होता है भारत ही नहीं पूरे विश्व में बिहार के मखाना की मांग है इस ठेत्र में अलसीम संभाब नाए है जिससे क्रिसकों को अबगर्द कराया जाना चाहिए सक्षमता परिक्षा में उत्तरन सक्षकों की इस दिन तक होगी काउंसलिंग बिहार सक्षव विभाग सक्षमता परिक्षा में उत्तरन होने वाले 187,615 नियोजित सक्षकों के पदस्थापना के लिए काउंसलिंग की तयारी कर रहा है उम्मीद है कि जून के आंत तक काउंसलिंग की ये प्रक्रिया पूरी हो फिर जुलाई में सवाभ्यर के माधिम से सक्षकों के पदस्थापना के लिए चैनित जिले में विध्याले आवंटन देंडमाइजेसन के आधार पर किया जाएगा राजे मुख्याले में सभी संबंदित सक्षकों के काउंसलिंग विध्याले आवंटन से पहले की जाएगी काउंसलिंग के दोरान सभी प्रमान पत्रों पर कागजातों का सत्यापन किया जाएगा जल्दी काउंसलिंग का सेड्यूल भी जारी करने की तैयारी है बिहार में 10-16 जून तक विमेंस कबड़ी लीग का होगा आयोजन 10-16 जून तक राजधानी के पातली पुत्रा खेल परिसर में कबड़ी का आयोजन देखने को मिलेगा उस खेल में बिहार के होनहार बेटियां अपना दम दिखाएंगी इस लीग का नाम बिहार विमेंस कबड़ी लीग है इस आयोजन के संबंध में बिहार राजधे खेल प्राधिकरन के महा निदेशक रविंदरन संकरन ने बताया है कि ट्राइल के बाद हम लोगों ने 6 टीमें बनाई है मगत वारियर्स, पटना पेलिकर, सिवान टाइटन्स, सीधा मरी सेंटिलेंस, नालंदा निजान्स और सारन स्ट्राइकर्स नाम की टीमें इस दौरान एक दूसरे को मात देने की कोसुस करेंगी हर टीम को बैलेंस्ट बनाए गया, हर टीम को एक लेडिज, कोच, सहीद, कोच और असिस्टेंट, कोच उपलब्द करवाए गया है हमारा बच्चों को खासकर लर्कियों को मैच खेलने का मौका नहीं मिलता है इस कमजोरी की वज़ा से वे नेस्टन लेवल पर खेलने में पिछर जाती है इस लिग के माध्यम से ज़्यादा से ज़्यादा मैच खेलने का अनुपाफ होगा बिहार की बच्चियों को ज़्यादा मैच खेलने का मौका मिलेगा नेसनल लेवल पर मैच प्रेसल जेने की आदत आएगी जाने प्रदेश की मौसम का हाल बिहार के दक्षनी भाग में लगातार तेज गर्मी और लूको लेकर लोगों का घड से बाहर निकलना तक मुस्किल हो रहा है वही प्रदेश के उतर भाग में कुछ जगों पर हलकी छिटपुट बारिस देखने को मल रही प्रदेश में आज सुपॉल अररिया कसंगंज मदेपूरा सहरसा पुर्णी और कटिहार में बारिस की संभाबना जताई गई है वही बांका भागलपुर जमुई पूर्वी चंपार और रक्षनी भाग में किया दो अस्थानों पर लू को लेकर ओरेंज अलेट जारी किया गया है प्रदेश में आज का अधिक्तन तापमान 44-42 दिग्री और निन्तन तापमान 26-30 दिग्री देखने को मिल सकता है पुर्णिया एर्पोर्ट को लेकर बरिखवर आई सामने पुर्णिया एर्पोर्ट की मांग लंबे असे से की जा रही है अब इसी बीच पुर्णिया एर्पोर्ट को लेकर एक बरिखवर सामने आई है दरसल एरपोर्ट अथोरिटी ओफ इंडिया ने कहा है कि भूमी अधिकरहन के बाद पुर्णिया एरपोर्ट का विकास होगा आपको बता दे कि संबन्द में सामाजिक कार्यकरता विजर स्रीबास्तव ने RTI से सवाल किया था दिसके बाद साथ जून को इसका जवाब मिला है RTI ने जवाब देते वे कहा है कि भिहार सरकार द्वारा भारतिये विमान पतनन ब्राधिकरन को पुर्णिया एरपोर्ट के लिए भूमी सौपे जाने की प्रक्रिया प्रगती पर है जवी नाधिकरन के बाद एरपोर्ट के विकास की प्रक्रिया एरपोर्ट अथॉरिटी ओफ इंडिय द्वारत शुरू की जाएगी बाबा साहे भूमरा आमबेटकर युनिवरसिटी में एडमिसन के लिए शुरू हो चुका है एडमिसन के लिए चुनेगर बच्चों की पहले सूची भी जारी की जा चुकी है सूची जारी होने के पूर्वी चमपारन के जिलों की कॉलेजों में नामंकन की तैयारी शुरू हो चुकी है नामंकन की ये प्रक्रिया 6 जून से 15 जून तक चलेगी नामंकन में छात्र छात्रों को CLC Inter का अंक प्रमान पत्र आधार कार्ड की फोटो और ओन्ने नामंकन का प्रिंट आउट जमा कराना होगा CBSC वोट के छात्रों को माइग्रेशन भी देना होगा जानिये किस वज़े से मन्रेगा में दो लाग से भी अधिक जॉब हुए है डिलीट नय वितिये वर्स के सुरुवात हो चुकी है नय वर्स के शुरू होने के साथ ही बिहार में दो लाग 57,250 मन्रेगा जॉब कार्ड डिलीट किये गया है ये मन्रेगा जॉब कार्ड क्यों डिलीट किये गया है कई लोगों ने तो दो दो जॉब कार्ट तरक बनवा रखे थे, साथ ही बरी संख्या में जॉब कार्ट धारी पलड़ान भी कर रहे थे। कई जॉब कार्ड धारियों का तो निधन भी हो गया, इसलिए कई लोगों के मन्रेगा जॉब कार्ड को डिलीट कर दिया गया है, वहीं यदि कोई अपनी अहरता पूरी करता है और कागजा देता है, तो उनकी डिलीट किये गए जॉब कार्ड को फिर से विचार किया जाता है आज पीम पद के लिए नैंद्र मोदी लेंगे सपथ जाने समाहरो का कारिक्रम आज ब्रधान मंत्री पद के लिए नैंद्र मोदी सपथ ग्रहन लेने वाले हैं सपथ ग्रहन समाहरो आज साम 7 बचकर 15 मिलेट पर शुरू होगा इस समारो को लेकर सुरक्षा व्यवस्ता दिली में सक्त रखी गई है समारो में सामल होने के लिए 7,000 लोगों को नियोता भेजा जा चुका है सबत ग्रण समारो में कई देसों की राश्टा धियक से सामल होने वाले है आज के दिन दिली को नो फ्लाइंग जोन घोसित किया गया है साथ ही दिली को छावनी में तब्दील कर दिया गया है 9 से 10 जून तक दिली में 1444 लागू रहने वाली है नितीश को विपक्ष की तरफ से पीएम पद का ओफर मिलने के दावे पर कॉंग्रिस का बयान सब्द गdoesन समारोस से पहले जजियू के केशी त्यागी का बयान सामने आया है केशी त्यागी ने दावा करते में कहा है कि इंडिक अड़ बंदन से नितीश कुमार को प्रधान मंत्री पद का ओफर दिया गया था अब केसी त्यागी के इस वयान पर कॉंग्रेस का रियक्शन सामने आया है दरसल दिल्ली में कॉंग्रेस वर्किंग कमीटी की बैठक में कॉंग्रेस के एक वरिस्ट नेता केसी वेनु गोपाल ने कहा है कि ऐसी किसी ओफर के बारे में जानकारी नहीं है आगे उन्होंने कहा कि जिन राज़ों में कॉंग्रेस का प्रेदरसन अच्छा नहीं रहा उसकी समेक्षा के लिए कमीटी गठित की जाएगी पपू यादव में नेंद्र मोदी पर जताया भरोसा एवीपी से बातचीत के दौरान पपू यादव मोदी सरकार पर भरोसा जदाते दिखाई दिये उन्होंने कहा कि विकास के मुद्धे पर पीए मोदी के साथ हूँ नेंद्र मोदी मेरे भी पीएम है पीए मोदी का भरोसा लेने जितने में क्या दिक्कत है बिहार को नंबर वन बनाना है कोसे सिमानचल का विकास होना चाहिए चुनावों में जो बादा नेंज मोदी ने कोसे सिमानचल में किया था उसको पूरा करें हम किसी भी परिस्तिती में पीए मोदी का तब सम्मान करेंगे मैं उनका सहयोग लोगा बिहार को विसेस राजे का दरजा मिले कारा कार्ट में दो की लराई पर तीसरे को फायदा वाली बात पर नम नर्वाचित सांसत का बयान आया सामने लोगसभा चुनाफ के दौरान कारा कार्ट लोगसभा सीट को लेकर काफी चर्चा हो रही थी इस सीट से CPI के प्रत्यासी और महाग अडवन्दन के समर्थक राजा राम सिंग के जीत के बाद कई लोग ऐसा कह रहे हैं कि लराई में तीसरे को फायदा हो गया आपको बता दे कि राजा राम सिंग का मुकाबला पवन सिंग और हुपिंद्र कुस वहा से था अब चले ही इने चर्चाओं के बीच नम नर्वाजित सांसद राजा राम सिंग का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि पवन सिंग के साथ मेरी शुब कामनाय है वो गाईकी और एक्टिंग के सेत्र में आगे बर है वैसे उनकी मर्जी वो क्या करेंगे आगे उन्होंने कहा कि दो की लराई में तीसरी को फाइदा मिलना ये बात पूरी तरह से कलत है ऐसी कोई बात नहीं है कारा काट की जनता इंडिया गटवंदन को भी लेकर काफी उत्चाहिद थी आज भारत और पाकस्तान के बीच T20 वर्ल्ड कप का महा मुकाबला 9 जून को न्यू यॉक में भारत और पाकस्तान के बीच T20 वर्ल कप का महा मुकाबला होने जा रहा है दोनों ही टीमों के बीच ये मुकाबला ना साउ काउन्टी इंटरनेस्नल क्रिकेट स्टेडियम में होने वाला है बात ये समय के मुदाविक ये मुकाबला रात के 8 बजे होगा इस मैच की लाइव इस्ट्रीविंग है स्टार स्पोर्ट्स और होड़ स्टार पर देखा जा सकता है आपको बता दे कि अक्सर भारत और पाकस्तान के बीच का मुकाबला क्रिकेट फैंस के लिए काफी डोमांच भरा होता है कि आपको भारत और पाकस्तान के बीच क्रिकेट का मुकाबला देखना पसंद है हमें कॉमेंट में लिखकर जरूर बता है कई कार्णों से दर्जह भाल के तहास में आज की तारीख, आज की दिन वर्स 1974 में लाल भादुर सास्तुरी भारत के दूसरे परधान मंत्री बने थे आज की दिन वर्स 2018 में केंदर सास्यत सेद्र प्रसासन ने चंडीगर को तंबाकवमुक्ट घोसित किया था आज के दिन वर्स 2008 में अभिनेता सारुख खान ने नौव इंटरनेस्टल इंडियन फिर्म अकायरमी पुरसकार समारो में फिल्म चकडे इंडिया के लिए सर्वस्ट अभिनेता का पुरसकार जीता था आज के दिन वर्स 1913 में चौधरी दिगंबर सिंग का जन्म हुआ था ये पेशे से एक स्वतंतरता सेनानी और प्रसद नेता थे आज की बारेल खबर में हम बात करेंगे कोवीन के इस फरजी साइट के बारे में कोरोना के समय कोवीन साइट आई थी अब इसी बीच कोवीन के नाम पर demo.covin.ion नाम की वेबसाइट देखने को मल रही है देकिन आपको बता दे कि एक कोवीन की आदिकारिक वेबसाइट नहीं है ये वेबसाइट पुरी तरह से फरजी है वाट्चाप इन नए फीचर्स पर कर रहा काम वाट्चाप अपने यूजर्स की सुद्धा को देखते वे कई तरह की फीचर लाता रहता है अब इसी करी में यूजर्स के एक्स्प्रियंस को बहतर करने के लिए एक और नए फीचर पर काम सुरू हो चुका है हम प्रती दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे उससे जबाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस दरोगा समे SLC जैसे ने प्रतों की परिक्षणों में काम आएंगे सवाले दिहास BPSC बिज्ञान करेंटेफेर्स और वो गोल से रहेंगे पूछेंगे पांच सवालों में आपने कितना सही उतर दिया है या में कॉमेंट में लेका जरूर बताएं तो हमारा पहला सवाल है हाली में विस्व परियावरन दिवस्त कब मनाया गया है आप्शन A है तीन जून आप्शन B है पांच जून आप्शन C है चार जून आप्शन D है साथ जून इसका सही उतर है पांच जून हाली में किसे हिंदी साहित भारती पुरस्कार मिला है आप्शन A है स्विनी चिनबबा आप्शन B है कृष्ण प्रकास Option C है उमा संकरी Option D है मेगना अहलावत इसका सही उत्र है क्रस्न प्रकास हाली में नीली रंग की ठीतिंग की नई प्रजाधी की खोज किस राजय में की गई है Option A त्रिपूरा Option B है मिजोरम Option C है अरुनाजल प्रदेश Option D है गुजराद इसका सही उत्र है अरुनाजल प्रदेश बिहार में किसको ग्यान प्राप्त हुआ था Option A गौतम बूद Option B है स्रीक्रेस्थ Option C है सोक Option D अरुनानक इसका सही उत्र है गौतम बूद बिहार में नुहानी बंस कवड़ार किसके कार में हुआ था Option A. भलूल लोदी Option B. अबराहिम लोदी Option C. सिकंदर लोदी Option D. इन में से कोई नहीं इसका सहीं तरह सिकंदर लोदी सवाल का प्रकुमें से बहुत शारे लोगों अपने जवाब हमे मारे कॉमेंट स्थन बॉक्स में लिक कर दिया था जिन्हों हुने मारे पुछे के सवाल का जवाब दिनके नाम है सादुल्ला पालवी मंटु कुमार रमासंकर इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल के और आज का सवाल है आज नरेंद्र मोदी पीम पद के लिए सपत लेंगे एन एकी नई सरकार से आपको क्या उम्मीद है हमें कॉमेंट में लिका जोरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कब्रों के साथ अगर आप फेस्बूक से देखने तो पेज को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद